हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग 20 इंपॉर्टेंट जीके के क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, अजातशत्रु का ruler of Haryanka dynasty was the son of, बताइए अजातशत्रु जो कि रूलर था हरियंका वंश का, तो ये किसका बेटा था, बताइए। Right answer option number D, Bimbisara. अगला क्वेश्चन है, who among the following was the last ruler of Nanda dynasty? Nand वंश का लास्ट रूलर कौन था, बताइए। धनानंद, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हो for PDF and many other updates. Which of the following is the largest stupa in India? Bharat का सबसे बड़ा स्तूप कौन सा है? भारत का सबसे बड़ा स्तूप है केसरिया स्तूप। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, at the age of blank Mahavir left home and went to live in a forest. बताइए कि, कितनी एज थी महावीर की जब इन्होंने जो है अपना घर छोड़ दिया था और ये जंगल की ओर चल पड़े थे, बताइए। जंगल में रहना इन्होंने शुरू कर दिया था, घर अपना छोड़ दिया था, कितने साल की उम्र में? तीस साल की उम्र में, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है, how many mandals are there in Rigveda? Rigveda में कितने मंडल्स हैं, मंडलास हैं, बताइए कितने? तो भैया टोटल टेन मंडलास हैं। अगला क्वेश्चन है, the language of the Aryan text was, Aryan text जो था इसका लैंग्वेज क्या था? संस्कृत। अगला क्वेश्चन है, pernicious anaemia is caused by the deficiency of which vitamin? बताइए पार्निशियस एनीमिया जो है ये कौन से विटामिन की कमी से होता है? Vitamin B twelve. अगला क्वेश्चन है, who among the following is an Indian singer of Hindustani classical music? बताइए निम्नलिखित में से कौन जो है ये इंडियन सिंगर हैं हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की, निम्नलिखित में से कौन से हैं बताइए। हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक की भारतीय सिंगर शुभा मुद्गल। अगला क्वेश्चन है, with which Indian state is the Panthi dance form associated? बताइए पंथी डांस फॉर्म का संबंध कौन से भारत के राज्य से है? छत्तीसगढ़। अगला क्वेश्चन है, Thirayattam is a ritual dance in which in which Indian state does it have its origin? बताइए थिरायट्टम जो है ये एक रिचुअल डांस है, इसका उद्गम ओरिजिन जो है ये कौन से राज्य से हुआ?
केरला। अगला क्वेश्चन है, with which of the following state are songs called Lotiya traditionally associated? बताइए निम्नलिखित में से कौन से राज्य से लोटिया जो है, सॉरी, लोटिया सॉन्ग का संबंध है, बताइए। ये है आपका राजस्थान स्टेट से रिलेटेड, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, the Indian judicial system is based on, Indian judicial system जो है ये किस पे बेस्ड है? सिंगल इंटीग्रेटेड सिस्टम पे। अगला क्वेश्चन है, who among the following is not a part of union executive? निम्नलिखित में से कौन जो है ये यूनियन एग्जीक्यूटिव का पार्ट नहीं है? PM, president, council of minister, ये तीनों ही यूनियन एग्जीक्यूटिव के पार्ट हैं, बट सुप्रीम कोर्ट नहीं है। ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा। The first high court in India was established in, Bharat की जो पहली हाई कोर्ट है ये कब स्थापित हुई थी, इसकी स्थापना कब की गई थी? 1862 में। अगला क्वेश्चन है, in which of the following cases did the Supreme Court of India pronounce the theory of basic structure of the constitution? बताइए निम्नलिखित में से कौन से केस में जो है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा प्रोनाउंस किया गया था theory of basic structure of the constitution? Option number A Kesavananda Bharati case 1973 में, ठीक है। Which of the following is called the temple of the country's democracy? बताइए temple of the country's democracy किसे कहा जाता है? ऑब्वियसली पार्लियामेंट को कहा जाता है। Members of public accounts committee are elected for a period of, बताइए पब्लिक अकाउंट कमेटी के जो मेंबर्स होते हैं ये कितने टाइम के लिए, कितने पीरियड मतलब कितने साल के लिए अपॉइंट किए जाते हैं? एक साल के लिए, ठीक है, इनका पीरियड टर्म इतना ही होता है। बताइए अगला क्वेश्चन है, Rangarajan committee is associated with, बताइए किससे संबंध है रंगराजन कमेटी का? ये आपका रिलेटेड है estimation of poverty, option number D. अगला क्वेश्चन है, how many rights are mentioned under the right to equality? Right to equality के अंदर कितने राइट्स जो हैं ये मेंशन्ड है?
फाइव। अगला क्वेश्चन है, respect for the national flag and national anthem is a, बताइए रिस्पेक्ट जो है नेशनल फ्लैग और नेशनल एंथम के लिए, तो ये क्या आता है, किस में आता है? डीपीएसपी में, फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल ड्यूटी या फिर लीगल राइट में, किस में आता है बताइए। तो ये क्या है भाई, ये हमारा जो है लीग, सॉरी लीगल राइट नहीं, ये फंडामेंटल ड्यूटी होना चाहिए, है ना, हम्म, फंडामेंटल ड्यूटी होगा, ठीक है। हमारा जो है फंडामेंटल ड्यूटी है एवरी इंडियन सिटीजन्स का, ठीक है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।